एलो फ्रेंड्स, जैसे हो आपसर आज की वीडियो लेक्चर में हम कुछ इंपर्टन क्वेश्चन डिसकस करने वाले हैं तो चलो आज का लेक्चर श्टर करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन, विच आप दो फॉल्लॉविंग इस प्राइसाइकलिक अंटिडिप्रेजेंट तो पूछा गया दोस्तों कि इंपिकोन था, प्राइसाइकलिक अंटिडिप्रेजेंट ड्रग है ओप्सनई है राजोडोन, ऑप्सन बी है, पिनालजीन, ऑप्सनदि है, लोकजितीन, इनन ऑप्सनदी है, एमेटरिप्रिप्रेज़ेंट दोस्तो इसका right answer है option D, emitively जो की tricyclic antidepressant drug है, ये चारो भी जो drug है ये antidepressant drug की class में आते हैं, ओके दोस्तो, लेकिन specifically जो है सभी की अलग-अलग classes है, ओ भी जान लेते हैं, कभी-कभी इनपे भी question पूछ लेता है, जो ragodone है, इसकी class है, और typical antidepressant है, ओके दोस्तो, जो phenylgene ह है, इसकी class है, mono-oxidase inhibitor, ओके, और जो phloxetin है, इसकी class है selective serotonin reuptake inhibitor है, जो दोस्तो ये आप याद रख सकते हैं, जो next question देखते हैं, question number 2, to acetyl salicylic acid is, मैंस पूछा गया है दोस्तो, कि acetyl salicylic acid क्या है, option B, mefenamic acid, option C, esprin, option D, sullindac, दोस्तों, इसका right answer है, option C, esprin, esprin को ही acetyl salicylic acid कहते हैं, और ये use होता है, as a pain relief, pain को relief कर देता है, and fever को कम करता है, and inflammation को कम करता है, और ये as a nasate के रूप में use करते हैं, non stradal anti-inflammatory, ये चारो भी drug, उसी की category में आते हैं, आपने याद रख सकते हैं, next question देखते है, question number 3, the crude drug with the latin name विथानिया सोमनिफेरा, इस पुछा गया है दोस्तों, कि इन में ऐसा कुन सा crude drug है, जिसका latin name विथानिया सोमनिफेरा है, option A, ब्राम्मी, option B, अस्वगंदा, option C, इसका right answer है, option B, अस्वगंदा, अस्वगंदा है इसका right answer है, ओके दोस्तों, तो अस्वगंदा का नाम है, इटालिया नेम, विथानिया सोमनिफेरा, कभी-कभी इसके signo name पूछ लेता है, तो विथानिया रूट, ये आप याद रख सकत है, और another signo name है, उसे भी आप याद रख सकते है, इंडियान जिंसेंग, वाइजन, ग्रोसबेरी, एंड, विंटर चेरी, और जो बाकी के ड्रग है, इनके बारे में भी जान लेते है, ब्राम्मी, ब्राम्मी का इटालियान नेम है, दोस्तों, बोपा मोनिरी, बोपा मोनिरी और इसके signo name है, सोमवली एं सरस्वती, ओके दोस्तों, हायोसमस है, इसका इटालियान नेम है, हायोसमस नाइगर, हायोसमस नाइगर, इसका signo name है, हेन बन, ओके दोस्तों, इपी क्याक का लेटिन नेम है, क्यारा पाची, इपी कॉनना, और इसका signo name है, इपी कॉनना, नेक्सक्क पोश्चन देख लेते हैं पोश्चन के द्वरारा ओप्शन ए मलारिया ओप्शन B और रैपार्णो सोम्नियस ऑप्शन C आमोईवियासीस ऑप्शन D प्लेरियासीस इसका राइट आंसर है, option C, Amoebiasis, ओके दोस्तों, Amoebiasis ही इन्टाइमोबा हिस्टोलिका पैरसाइट के दौरा कॉस्ड होता है, और बाकी की डिसिस के बारे में जान लेते हैं, ये कुंते-कुंते बेक्टेरिया के दौरा कॉस्ड होते है, जो मलेरिया है, ये टोटो जो टाइप से वेरियरास, पॉर टाइप सोती है, जनरली, लाजमोडियम फालसिफरम, लाजमोडियम वावले एं प्लाजमोडियम वावले, ए स्प्लास्मोडियम मलरिया, ओके दोस्तों, प्राइपैन आसिस ये इसे «स्लिपिंग सिकनेस भी कहते हैं» ये अब आद रख सकते, and it caused by tripanosoma bruce okay दोस्तो then moebiusis तो आप जानते intimobahistolica के दोरा होता है and जो flariasis है यह infected by होता है roundworm pilaroidia types okay दोस्तो आप याद रख सकते हैं then next question देखते है question number 5 the component of tablet machine which control the shape and size of tablet is मैं पूछा गया है दोस्तो कि इन में से shape and size tablet के shape and size को कौन control करता है option A is hopper option B is dice option C is 65 option D cam track दोस्तो इसका right answer है option B dice dice ही tablet के shape and size को control करता है तो बाकी के example के बारे में जान लेते हैं कि इनका क्या function है parts का जो यह hopper होता है न दोस्तो यह holding and feeding granules को करता है यह granules को पकड़ के रखता है और उसको feed करने का काम करता है dice का तो use आप जानते है कि shape and size के प्रदान करता है यह punches होता है यह punches क्या होता है used for compression of granules with dye dye की सहायता से compression करने के काम में आता है and जो cam track होता है cam track क्या करता है गाइड करता है moment of punches moment of tracking punches यानि punches को एक control करने का way है इसका काम track का और एक कभी कभी पूछ लेता है दोस्तो turrets turrets के बारे में भी पूछ लेता है कि turret क्या करता है यह turrets जो है यह hold करता है इसको upper and lower punches को यह आप याद रख सकते tablet machine के बारे में कभी कभी question पूछ लेता है और यह tablet जो है generally compression method से बनाई जाती है यह भी पूछ जाता है ओके दोस्तो next question देख लेते है question number 6 the rod shape bacteria are पुछा गया है दोस्तो कि इन में से rod shape वाला bacteria को नता है option A focus, option B bacillus option C spirula and option D vibrus जो इसका right answer है दोस्तो option B bacillus bacillus को ही rod shape bacteria कहते है आपके screen पर एक diagram आ रही है दोस्तो देख लो उसमें से सभी shape के bacteria है next question देखते है question number 7 the cell enclosed by plasma membrane unfold mainly off जो सेल है यह enclosed होती है plasma membrane से और उसमें mainly क्या होता है option लिपीड and emulsified fats होता है या lipid and proteins होते है या proteins and emulsified fats होते है या fat and carbohydrates होते है दोस्तो इसका right answer है उसमें lipid and proteins होते है ओके दोस्तो next question देखते है question number 8 who discovered penicillin vaccine इस पूछा गया है दोस्तों कि इन में से penicillin की vaccine इसने discover की यानिको उन्त साइन्टिस्ट ने की option E is Alexander Fleming option B Watson Creek and option C Edward Jenner and option D Robert Coach दोस्तों इसका right answer है option A Alexander Fleming इन्होंने ही penicillin की vaccine discover की थी ओके दोस्तों तो बाकी के scientist के बारे में जान लेते हैं कि उन्ने क्या discover किया उन्ने क्या खोजा तो जो Watson and Creek है इन्ने DNA की खोज की थी दोस्तों DNA की खोज की थी और यह जो Edward Jenner है इन्होंने small fox vaccine की खोज की थी small fox fix ओके Edward कोच है इन्होंने बहुत सारे discover किया इन्होंने positive organism of anthrox को find out किया safety semia tuberculosis and cholera ओके दोस्तों इतनी सारी कोज इसकी आप भी इन्होंने याद रख सकते इनके उपर भी कभी-कभी question पूछ लेता है the next question देखते है question number 9 vitamin tablet are generally formulated as मैंस पूछा गया दोस्तों कि vitamin की tablet है वो generally किस में formulated की जाती है किस type की tablet में formulate की जाती है तो इसका right answer है दोस्तों पहले option देख लेते है hypodermic tablet B sublingual tablet option C effervescent tablet and option D achievable tablet दोस्तों इसका right answer है option D achievable tablet जो vitamins की tablet generally achievable type में होती है हमने Corona भर में बहुत सी tablet वी उसकी जिसमें most famous vitamin C की tablet आती ती limb C कर गया ओके दोस्तों बहुत ज़्यादा demand थी उसकी next question देख लेते है question number 10 one among the following is a volatile oil containing crude drugs मैंस पूछा गया है दोस्तों कि इन में से कौन सा एक fruit drug है जो की volatile oil को contain करता है option A is chirata option B cardamom option C lincid and option D marobalum इसका right answer है दोस्तों option B cardamom cardamom ही volatile oil containing करता है ओके दोस्तों तो बाती के drug क्या-क्या contain करते हैं वो भी जान लेते हैं main constituent उनका क्या है जो अपना chirata है ये xanthons को contain करता है जो cardamom तो पता ही है आपको दोस्तों volatile oil contain करता है जो lincid है ये fixed oil को contain करता है and contain करता है जो marrow बालम है ये tannins को contain करता है ओके दोस्तों question number 11 electroencephalogram EEG is utilized to diagnosis the disease associated with the means पूछा गया है दोस्तों कि जो EEG है ये utilized किया जाता है diagnosis of disease उन्ते disease यानि किस body के organ के उपर जो disease होता है उसके साथ इसको diagnose करने के लिए यूज किया जाता है तो इसका option ये है heart, option B है kidney, option D है abdomen, option C है brain तो इसका right answer है दोस्तों option D brain ये brain के साथ यूज किया जाता है disease को diagnosis करने के लिए और generally ये जो electroencephalogram जो है इसकी abnormalities को detect करने के लिए इसको यूज किया जाता है एंड जो generally electric activity को measure करता है brain ओके दोस्तों ये आप याद रख सकते हैं आपके screen पर इमेज आ रही है उससे आप समझ सकते हैं कि किस प्रकार का होता है ये next question देखते हैं दोस्तों the hormone involved in the secretion and regulation of milk पुछा गया है दोस्तों कि ऐसा कुंता हर्मोन है जो कि involved होता है secretion and regulation of milk में option is ESH option B FSH option C thyroxine and option D prolectin इसका right answer है दोस्तों option D prolectin prolectin ही regulate करता है secretion of milk को ओके दोस्तों ये हर्मोन है ओके तो बाकी के हर्मोन के बारे में भी जान लेते हैं जो ESH है इसको बोलते है थायरोइड इस्टेमिलेटिंग हर्मोन ये जेनरली कंट्रोल करता है production of thyroid hormone and thyroxine and trihydothyroxine ओके दोस्तों इसको control करता है जो एपे सच है follicle stimulating हर्मोन है जो कि इसका function है ये associated with reproduction and development of ex in women and sperm in male okay दोस्तों इन जो thyroxine हर्मोन है ये P4 कहते है इसे आप याद रख सकते है जो की एक वाइटल रोल प्ले करता है in digestion, heart muscle function and brain development and maintenance of bone okay दोस्तों अपे याद रख सकते है जो एडिशनल इफर्मिशन थैंक्यू प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब पर मोर इंफर्मिशन थैंक्स पर वाचिए